ये जो वी ग्रुप पुली का क्वेश्चन आपको सामने दिखाई दे रहा है, इससे मिलता जुलता ही क्वेश्चन पेपर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में आ चुका है, इसलिए आज मैं ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करवाने जा रहा हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखना। अगर आप इसका आइसोमेट्रिक देखेंगे तो ये कुछ इस तरीके का दिखेगा। अब कुछ बच्चे यहाँ पे सोच रहे होंगे कि इस चित्र में तो कहीं सर्कल है ही नहीं, लेकिन आइसोमेट्रिक में मैंने सर्कल बना रखा है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं सभी डायमेंशन के आगे डायमीटर लगा हुआ है और डायमीटर का मतलब ही होता है कि वो सर्कल है। इसका मतलब ये हुआ कि जो सबसे बड़ा हिस्सा आपको दिख रहा है वो भी सर्कल है, उससे छोटा वाला हिस्सा जो आपको दिखाई दे रहा है वो भी सर्कल ही है। ये वाला जो हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है ये इस वाले आइसोमेट्रिक का खाली फ्रंट व्यू है, इसलिए आपको ये ऐसा दिख रहा है। आप देख सकते हैं कि दो एम एम की चौड़ाई आपको आइसोमेट्रिक में ये दिखाई दे रही है। बीच में जो दस एम का गैप है वो आइसोमेट्रिक में आपको ये दिखाई दे रहा है। वापस से दो एम एम की चौड़ाई जो है वो आपको आइसोमेट्रिक में ये दिख रही है और बचा हुआ जो हिस्सा है वो पीछे दिख रहा है ये वाला। ऊपर जो नट लगा हुआ है वो भी दिख रहा है आपको। सबसे बड़े वाले भाग का माप इसमें डायमीटर चालीस दे रखा है, उससे छोटे वाले का माप इसने डायमीटर पच्चीस दे रखा है। ये वाली जो लाइन आपको दिखाई दे रही है ये हैचिंग लाइन होती है। हैचिंग लाइन हमेशा 45 डिग्री के एंगल पर ही खींची जाती है और हैचिंग लाइन का इस्तेमाल तभी किया जाता है जब हमें कोई भाग कटा हुआ दिखाना हो। इसका मतलब ये है कि ये वाला जो फ्रंट व्यू है ये सेक्शनल फ्रंट व्यू है, मतलब इस फ्रंट व्यू को काट के दिखाया गया है। सेक्शनल व्यू भी दो प्रकार के होते हैं, एक हाफ सेक्शनल व्यू, दूसरा फुल सेक्शनल व्यू। आप देख सकते हैं इसमें ऑब्जेक्ट को पूरा काट के नहीं दिखाया गया है, खाली आधा ही काटा गया है, इसलिए ये वाला हाफ सेक्शनल व्यू में जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है दो गुणा पैंतालीस डिग्री। इसका मतलब ये है कि ये वाला हिस्सा दो जगह पे बना हुआ है और ये वाला जो एंगल कटा हुआ है ये पैंतालीस डिग्री पे कटा हुआ है। यहाँ पर जो वी ग्रुप पुली के बीच का एंगल दिखाई दे रहा है वो उनतालीस डिग्री दिखाई दे रहा है और जो स्क्रू का साइज है वो एम फोर दिखाई दे रहा है। इसका मतलब ये है कि स्क्रू का साइज फोर एम एम है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने ये ड्राइंग अच्छे से समझ ली है। तो चलिए अब हम इस ड्राइंग से संबंधित कुछ क्वेश्चन आंसर भी सॉल्व कर लेते हैं। इस पुर्जे का नाम क्या है? दोस्तों आप देख सकते हैं इस पुर्जे का नाम यहाँ पे वी ग्रुप पुली दिया हुआ है, तो हम भी यहाँ लिख लेते हैं वी ग्रुप पुली। दूसरा क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है, इसे कहाँ उपयोग में लाते हैं? दोस्तों इस बात का ध्यान रखना कि वी ग्रुप पुली का इस्तेमाल पावर को ट्रांसफ़र करने के लिए ही किया जाता है, तो हम भी यहाँ लिख देंगे पावर ट्रांसफ़र।
तीसरा क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है कि पुली का व्यास कितना है। दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस पुली का व्यास यहाँ पे चालीस एम दिया हुआ है, तो हम भी लिख देंगे यहाँ पे चालीस एम। पुली की मोटाई कितनी है? दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस पुली की मोटाई यहाँ से चालू हुई है और यहाँ पे ख़त्म हुई है। यहाँ से यहाँ तक की दूरी यहाँ पे दो एम दी हुई है, इतने की दूरी यहाँ पे दस एम दी हुई है और इतने की दूरी यहाँ पे दो एम दी हुई है। मतलब अगर हम इन तीनों को जोड़ेंगे तो इसकी दूरी आ जाएगी चौदह एम, तो हम यहाँ लिख देंगे चौदह एम। अगला क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है कि स्क्रू का माप क्या है।
दोस्तों आप देख सकते हो इस क्वेश्चन में स्क्रू का माप एम फोर लिखा हुआ है, मतलब हम यहाँ पे लिख देंगे।
फोर एम एम। अगला क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है कि वी ग्रुप का कोण क्या है। दोस्तों आप देख सकते हो कि वी ग्रुप का कोण यहाँ पे उनतालीस एम दिया हुआ है, तो हम भी यहाँ लिख देंगे उनतालीस डिग्री। पुली की हब के साथ लंबाई क्या है। दोस्तों आप देख सकते हो कि ये वाला हिस्सा पुली है और ये वाला हिस्सा हब है। अगर हम इन दोनों को जोड़ेंगे तो आप देख सकते हो कि इसकी दूरी यहाँ पे नीचे इकतीस एम लिखी हुई है। ग्रोव की गहराई कितनी है। दोस्तों आप देख सकते हो कि वी ग्रोव यहाँ पे दो जगह दिया हुआ है, एक ऊपर की तरफ और एक नीचे की तरफ। ऊपर से नीचे तक की दूरी चालीस एम है,
लेकिन बीच की दूरी यहाँ पे पच्चीस एम दी गई है, तो हम ऐसा करेंगे,
पहले चालीस में से पच्चीस एम को माइनस कर देंगे, इसकी दूरी यहाँ पे आ जाएगी पंद्रह एम।
और ये दो जगह पे बना हुआ है इसलिए हम लोग पंद्रह को दो से भाग कर देंगे,
तो यहाँ आ जाएगा सेवन पॉइंट फाइव, मतलब वी ग्रुप की जो गहराई होगी वो सेवन पॉइंट फाइव ऊपर होगी और सेवन पॉइंट फाइव नीचे होगी। फाइनली ये क्वेश्चन हमारा यहीं पे कंप्लीट होता है।
उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी, मगर अगर आपको अभी भी इस टॉपिक में कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं अब आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।